आप सभी को मेरा नमशकार मैं रिशिकेश मजुमदार आज बास्वरी वादन करने वाला हूँ आज मेरे लिए बड़े खुशी के बात है क्यूंकि इस बड़े मंच पर बुझे बजाने का मौका मिल रहा है और इस इस उपर्चिनिटि के लिए मैं धन्यवाद करना चाहूंगा देविंदर जी को कि उनोंने मुझे अफसर दिया कि मैं इस 스ज़ पर बजा सकू और अपना कला दिखा सकू स्टेज पर बजा सकू और अपना कला दिखा सकू और देवंद्री जी के साथ मैं धन्यवाद करना चाहूंगा कौस्तूब अंकल को कौस्तूब अफचट जी को जिन्नोंने देवंद्र जी को मेरे बार में बताया कौस्तुब जी कौस्तुब अंकल मेरे गुरु भाई भी है मेरे पिता जी रूनु मजुमदार जी से सीखते हैं वो अभी शाम का समय है तो राग विहाग बजाना चाओंगा राग विहाग वैसे तो थोड़े बाद में आता है पर अभी थंडी का मौसम चल रहा है इसलिए थोड़ा मैं एडवांटेज लेकर राग विहाग बजाना चाओंगा मैं कॉंसर्ट की शुरुवात करूँगा अपने महियर घराना की हिसाब से जिसमें मैं शुरुवात करूँगा आलाब जोड़ जाला से और आलाब जोड़ जाला के बाद मैं गद बजाऊंगा चौदा मात्रे के धमार में बड़ाई सुंदर ताल है और धमार के बाद मैं बजाऊंगा एक ताल बारा मात्रा दुरूद बंदिश के लिए तो आशिरवात दीजिए शुक्रिया थ्यूड़ खेता लड़ परने के बाद दूपास 20.1 टाले को आये से बाद मां कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल